यूपी ब्लॉग प्रमुक चुनाओं में बवाल का इजिलो में हंगामा समर्दकों की बीच से हुई मार पीट अब मसूरी में प्रमेश करने से पहले दिखानी होगी कोरोना की निगेटिव रिपोर्ट भीर बढ़ने पर हुई सकती दिली काबिनेट ने रियल टाइम सोर्सेज अपोर्शन मेंट स्टाडी को दी मलजूरी प्रदूशन के स्रोथ रियल टाइम में होंगे ट्राक गंगयों नहीं पाएगाए कोरोना वारिस के निशान रिसर्च के बाद नदी कोविट फ्री घोशित कोरोना मामारी में अनाद हुए बच्चों की पहचान के लिए सर्वे कराएगी दिली सरकार उठाएगी पूरा खर्च उत्रप्रदेश की खबरों की करते हैं शुरुवात उत्रप्रदेश में ब्लॉक प्रमुक चुनाओ के लेकर घमासान जारी है आज 11 परजे से उत्रप्रदेश की 406 चेत्र अध्यक्ष पत के लिए मद्दान हुआ मद्दान जारी है 1174 उमीदवारों के बीच मुकाबला हो रहा है नामांकन वापसी के अंतिन दिर 349 चेत्र में अध्यक्ष निर्विरोध निर्वाचित हुए आज 3 बजे तक मद्दान होगा मद्दान के बाद मदगरना कर परिनाम आज ही घोशित किये जाएंगे बीडिसी सदस मद्दान के लिए मद्दान केंद्रों पर पहुशने लगे है मद्दान के शुरू होते ही कुछ इलाकों में हिंसा भी शुरू हो गई है पोलिंग बूत पर जगा जगा पोलिस बल को तैनात किया गया है ब्लॉक प्रमुक चुनाओ को देखते हुए प्रशासन अलर्ट है प्रशासन ने जगा जगा बारिकेटिंग कर शांती पूर्धंग से चुनाओ कराने की कवायद शुरू कर दी है इस चुनाओ में कुछ जगाओ पर भाजपार सपा की सीधी चकर भी हो रही है सपा और निर्दली प्रत्याशे के बीच भी कड़ा मुकाबला देखने को मिलेगा वहीं आप तस्वीरे भी देख सकते हैं आजमगर से राकेश जुड़ चुके है राकेश मदान के जो प्रक्रिया है वो शुरू हो गई है इस वक्त क्या स्थिति आप देख पा रहे हैं ब्लॉकों पर आजमगर के बहुत है कि बहुत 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 शुक्रिया हम ऐसे जुड़ने के लिए तो मदान शांतिपूर वग करवाने के लिए पुलिस बल तैनात की गई है मदान किया जा रहा है अलाकि कुछ जगाओं पर ब्रवाल की भी सूचना प्राप्त हुई है जहां पर सपाईयों द्वारा यारोप लगाए गया है सिदे तोर पर कि कही न कही चुनाओं में भी गड़बड़ी करी जा रही है तो आप तस्वीरे भी देख सकते हैं कई जगाओं के भी हम आपको दिखा रहे हैं पांच जगाओं की तस्वीरे आजमगर्ड कोशांबी ओर रहिया राइबरेली कानपूर जहां पर मदान की प्रक्रिया सुचारू रूप से चालू है मैं और यह से जाहिद जुड़ चुके हैं जाहिद वहां पर मदान के सिती क्या है जी शांती पूर्वक वहां पर और यह में इस तमाम ब्लॉकों पर चुनाव हो रहे किसी तरह की कोई परशानी तो नहीं मैसूस की जा रही है कोई तरनाव किस्तिती कानून विवस्ता दुरूस दिखाई दे रही है बिलकुल चिक है बहुत बहुत शुक्रिया तो और यहां से हम आपको अपडेट दे रहे थे हाला कि जैसा की कहा उन्होंने कि शांती पूर तरीके से हमाई समवादात ने बताया की चुनाव हो रहा है देव आनंद कौशांबी से जुड़ चुके हैं देव मैं आपसे जानना चाहूंगी क्या स्तिती आप देख पा रहे हैं सुरक्षा नरस्ता किस तरह से दिखाई दे रही है कौशांबी में भी स्तिती सामान नहीं है इस वक्त ऐसी कोई बवाल की खबर सामने नहीं आ रही है पांच जिलो की तस्वीरे आप देख पा रहे हैं जहां पर राइबरेली आजमगर्ड औरया कौशांबी जौनपुर में मद्दान प्रक्रिया सुचारू रोप से संचालित की जा रही है तो बड़ी खबर हम आपको दिखा रहे हैं जिस तरह से आप तस्वीरे भी देख सकते हैं आला कि कहीं न कहीं ये डर था कि जिस तरह से ब्लॉक प्रमुक चुनाओं में गड़बडी की बास सामने आ रही थी और ब्लॉक प्रमुक का नामांकर हुआ तो हिंसा की भी खबरे सामने आई तो उसी को लेकर आज चौकसी बढ़ाई गई है पुलिस तैनात की गई है और चप्पे चप्पे पर नजर ब प्रमुक के लिए वोटिंग के दोरान भी जगा जगा जड़ब की खबरे सामने आ रहे है मुझफर नगर राइबरेली कानपूर हमीरपूर सहित कर्थ कुछ इलाकों में वोटिंग को लेकर बवाल हो गया है वोटिंग के दोरान सपा और बिजेपी समर्थकों में जमकर न मौके पर मौझूद भारी पुलिस बल ले समझा बुजा कर मामले को शांत कराने में लगे हुए हैं अब मदान केंद्रों पर पीएससी ने मोर्चा खोल दिया है और मोर्चा समालते हुए सुल्तानपूर के लंभुवा में सिती की गंबीरता को देखते हुए मौके पर जि सुरक्षा प्रबंद किये गए हैं तो सुल्तानपूर कानपूर मुजफर नगर राइबर एली अमीर पूर ये तमाम ऐसे जिलें जहां से हिंसा की खबरे सामने आई हैं बवाल हुआ है प्रत्याशी और उनके समर्तकों के वीचाली आला की आज बारी पुलिस बल भी तैना की गई है तो बावाल के स्थिति उत्पन हुई यूपी ब्लॉक प्रमुक चुनाव के दौरान चुनाव को लेकर घमासान जारी है अबिशेक आप क्या स्थिति देख पारें सुल्तानपुर के ब्लॉक पर जहां पर चुनाव हो रहा है पिल्कुल केसी आप से बताना चाहेंगे सुल्तानपुर लववा ब्लॉक है जहां पर बीजेपी कारिश करता उर्मिला सिंग है और दूसरी का कहते हैं पर प्रटाप सिंग है जो कहते हैं निर्दली है तोनों ही पक्षों में लगातार घामातान बना हुआ है तोनों ही पक्षों बेरिकेट लगा कर रुपा गया है वहीं जो टाकिते हैं समाम पुलिस बल लगाई गई है और डी आईजी और सब्सक्राइब करना पर रहा है क्योंकि पुलिस फोर्स भी हम आदेख पारे तस्वीरों में कि तैनात की गई है लेकिन उसके बावजूद भी जो वावाल है वो थमता नहीं दिख रहा है बिल्कुल आपको बता देंगी ग्यारा वह से किर्टी पूरा मामला सुरू हुआ था है लेकिन उसके बाद से लेके करीब दो वज़े तक इस्तिती अन्यंतर के बाहर थी लेकिन उसके बाद से कप्तान और तमाम आला अधिकारी टीम के पहुंशने वद मामले को भागू मुलिया गया कि आप विजुल में देख रहे हैं कि अन्तर करने के पुलिस में अलका बल प्लियों भी गिया तो फुल मिला कि अभी मामला सांथ है अभी ऐसे को हाल सिलाल में कोई रखता नहीं नहीं प्रत्याशों के बीच बवाल हुआ अलगातार हम आपको तस्वीरे दिखा रहे हैं जन जगाओं पर बवाल की स्थिति उत्पन हुई है पुलिस समझाने में लोगों को लगी हुई है लेकिन कहीं न कहीं भीड एक खटा हुई और इस तरह का बवाल किया गया तो एक बार फिर स्थिति तनावपूर है सल्तानपूर के कई ब्लोकों पर स्थिति तनावपूर नज़र आई कानपूर में आई मुजफर नगर में आई राइबरेली और हमीर पूर में स्थिति तनावपूर हो गई मैं ओम शंकर राइबरेली से जुड़ चुके हैं ओम शंकर जी मैं आपसे आना चाहूंगी राइबरेली में भी कही न कही तनाव के स्थिती कुछ ब्लॉकों पर उत्पन हुई है जिस तरह की डर था जी बिल्कुल यहाँ शूगर ब्लाक में जबर्दस्त हंगामा देखने को मिला है पूर एनलसी राकेश प्रताज सिंग के बेटे हर्मन सिंग प्रत्यासी है वही वर्तमान एमेलसी दिलेश प्रताज सिंग में एक अपना समर्था कंडी लेश तिल्पा सिंग को ख़़ा कर दिया है वही मद्दान को लेकर दोनों पक्षों में जबर्दस्त हंगामा काता है हाला कि मौके पर भारी पुलिस वाल पहुचा है मौके पर मौहर को सांथ कराया गया है जी कि है पार शुक्रियों वाम शाख्रम ऐसा जुड़ने के लिए तो राइबरेली में में अ गोर्यत्री में फी भवालके मामला शांत कर वा दिया गया है तो राइबरेली में तनाव की स्थिती पैदा हो गई एक बार फिर लेकिन मौके पर पुलिस फोर्स तैनाग थी जिसने मामले को शांत कराया मुझदफर नगर सुल्तानपूर कानपूर राइबरेली हमीरपूर की अब तस्वीरे देख पा रहे हैं कि यहां के केंद्रों पर चुनाव केंद्रों पर किस तरह से बवाल की स्थिती उत्पन हुए तनाव पूर्ण स्थिती पैदा हो गई हाला कि कुछ जगाओं पर पुलिस ने शांत करवाया मामला वही हां वही पूर से ब्रिजेश ओजा हमा ऐसा जोट चुकें ब्रिजेश टी क्या स्थिती आप देख पा रहे हैं इस वक्त जी आपको बदाना चाहूंगा कि स्थिती इस्तमें सामान है अलागी हंगामे के बाद जीले के पुलिस कप्टान मोके पर पहुंचे है और इस तिकी का जाय जा लिया है अब भीड इखटा नहीं होने दी जाएगी उसके बावजूद बवाल के स्थिती क्यों उत्पन हुई जी मैं आपको बताना चाहूंगा कि यह पूरा वाक्या उस समय का है जिसमय सपा के जो ब्लाक पुरूफपत के दावेदार थे वह अपनी जाड़ी में जैसे ही ब्लाक जी इस पतार में वर्टी चराया गया और इतना ही नहीं बादपाईयों के उसले इसकार बुलाने देख यह पुलिस के साथ लटका मुक्ती करते हुए भी जेट के अंदर गुशने का इन लोगों ने प्रियास कि है तो वहां पर जो फोर्स तैनाद थी उन्होंने इन लोग सामान बनी हुई है तो सुल्टानपूर राइबरेली मुझफर नगर कानपूर और हमीरपूर के हम तस्वीर आपको दिखा रहे हैं जहां पर बावाल के स्थिती उत्पन हुई तनाव पून इस्थिती हुई हाला कि अभी कुछ जगहों पर स्थिती सामाने हो गई है मयोतर प्रदेश में ब्लॉक प्रमुक चुनाओ को लेकर घमसान जा रही है मदान है तीन बजे तक होगा और उसके तुरंट बादमदगरना शुरू होगी और फिर पर नाम घोशित किये जाएंगे बीडीसी सदस्य मदान के लिए मदान के इंद्रों पर पहुचने लगे हैं मदान के शुरू होते ही कुछ इलाकों में हिंसा भी शुरू हो गई खैर पोलिंग बूद पर जगा जगा पोलिस वर्ल को तैनात किया गया है ब्लॉक प्रमुख चुनाओ को देखते हुए प्रशासन अलर्ट है महीं बारबंखी के देवा ब्लॉक में पोलिंग बूद पर सुरक्षा व्यवस्ता का जायजा लेने के लिए हमारे संबादादा अब ही मौके पर पहुंचे ब्लाक परमुख का चुनाओ चार सो चीटर सीटों पर हो रहा है और तीन सो से ज्यादा ब्लाक परमुख निरोद चुने जा चुके हैं हम इस टाइम पहुंचे हुए है देमा ब्लॉक के में और हम आपको दिखाने साहेंगे कि जो शेत्र पंच प्रसासन भी मौझूद है और पुलिस प्रसासन की देख रेक में यहां पर मत्दान हो रहा है और लोकतंद के इस महापर्व को मनाया जा रहा है जो छेत्पंचाई सदस हैं वो अपने अपने मत का परयोग कर रहे हैं और अपना ब्लाक परमुख चुन रहे हैं तो साथ दे ब्लाक में वोटिंग शुरू हो गए बोलिंग बूत पर्स और रक्षा के कड़े इंतजाम किये गए इसी के मद्दे नजर सभी तहसीलदार मजिस्ट्रेट गौतं सिंग नहीं 12-14 ब्लाक का जैसा भी लिया साथी ड्रोन कैमरे से आसपास के इलाकों की निग्रानी रखी ज अईया जनपतके साथ ब्लाकों में से दो ब्लाक और अईया सदर भाजपा के खेमे में है और भाग्ये नगर ब्लाक सपा के खेमे में निर्विरोद चले गई बाकी बचे पांच ब्लोक में आज ब्लोक प्रमुक का चुनाव है ऐसे में और एया के सम्भीदन शील अजीत मल ब्लोक सीट पर सत्ता पक्ष के लोगों को बीडिसी सहायक देने पर जिला प्रशासन पर गंभीर आरोप लगाए हैं सपा जिला देक्ष राजवी सिंग यादव ने प्रशासन पर एक तर्फा कारवाई कारूप लगाया हैं साथी कहा कि ये चुनाव लोकतंत्र को चुनाथी है महिलाओ के खिलाफ प्रत्याचार हो रहे हैं इस पर राजपाल महादे को संग्याल लेना चाहिए महीं सपा प्रत् मांग की है कि सहायक निरस्त किया जाएं ये चुनोती है लोकतंत्र को चुनोती है यहां सुनाव बीजीपी क्या कोई कार करता नहीं लग रहा है अगर मैं समाजबादी पार्टी का कोई साहिक मांगने जाए अप्रिकेतन देने जाए तो आप उसको नहीं बनाएंगे भाजपा को एजेंडों को आप साहिक बनाएंगे इसी तरी के जिलापंचाद अधेशी के चुनाव में हुआ था कि साहिक भाजपा के जो पदातकारी करोना की दूसरी लहर और प्रतिबंदों में छूट के बाद लोग छुटियां और गर्मी से रहत पाने के लिए पहाड़ी इलाकों की ओर जाते दिखे मसूरी मनाली नैनिताल में सेलानियों का ताता लगा दिखा ऐसे में मसूरी के प्रशासा ने सकती दिखाते हुए सेला के लिए कोरोना निगेटिव रिपोर्ट अनिवारी कर दी है रसल कोरोना की दूसरी लहर के धीमे पढ़ने के बाद ज्यादतर सभी राज्यों को प्रतिबंदों से मिप्त कर दिया गया वही लोग छुट्टी और गर्मी से रहत पाने के लिए इल्स्टेशन पर निकलते द दिखाई दिये बीते दिनों मसूरी नैनिताल मनाली की कई तस्वीरे सामने आए जहां सहलानी कोरोना नियमो का उलंगन करते हुए दिखाई पड़े एक और कोरोना की तीसरी लहर को लेकर तनाव बना हुआ है वही लोग बेपरवा और लापरवा ही बरत कर बिना मास्क और सोचल डिसेंसिंग रखके हिल सेशन्स पर घूमते दिखाई दे रहे हैं बतादी की हाला की तस्वीरे मसूरी के कापिटल फॉल की भी वाइरल हुई है जहां लोग कोरोना की नैमो का उलंगन करते हुए साफ दिखाई दिया ऐसे में प्रशासा ने सकती दिखाते हुए लैलानियों को कोरोना निगेटिव जाज रिपोर्ट दिखाना अनिवारी कर दिया है केंजरी ग्रह मंत्रिया में शाहाज अपने ग्रहर राज जे घुजरात के तीन दिवसी दौरे पर जाएंगे इस दौरान बारा जुलाई को भगवान जगनात की यात्रा की शुरुआस से पहले वो मंगल आर्थी में भी हिस्सा लेंगे 11 जुलाई को वो शेहर के बोपाल एलाके जाएंगे और वहाँ एक पुस्तकाले और नगर निकायत केंद्र का उधगाटन करेंगे जंगर नदी में करोना वाइरस के निशान नहीं मिले हैं बरारस हिंदू विश्वेदाले वारनसी और वीर्वल साहन इंस्टिटूट ऑफ परियो साइंसेज लखनाओ के विज्ञानिकों ने ये दावा किया है दो महीने की रिसर्च के बाद वैग्यानिकों ने नदी को कोविट फ्री घोशित किया उनने वाइरस की मौजूदगी को गुम्टी नदी में सितंबर दोहजार बीस और साल इस साल 21 मई को पाया था बेच्चियू में जीव विज्ञान विभाग के प्रोफेसर ग्यान इश्वर 24 के मुताबी गंगा में कोरोना वाइरस के संभावित अंशों की जाज के लिए दोनों संस्थाओं के वैग्यानिकों ने साथ सब्ता तक हर सब्ता दो सैंपल रहने की 15 मई से 3 जुलाई तक वारणसी शेहर से खता किये लेकें टीम ने आर एन ए निकाल का सभी सैंपल का अर्टी पीसिया टेस्ट किया बीरबल सहानी इंस्टीट के वैग्यानिक और इंस्टीट में कोविड लाप के प्रभुक नीरज राई के हवाले से कहा गया है कहरानी की बात है कि गंगा से खता किये गए सैंपल में वारल आर एन ए के निशान नहीं दिखिए आला कि कोम्ती नगर से बटोरे गए सैंपल म वाइरल आर एन ए की मौझूदगी दिखी है कि करोना संक्रमितों की संक्या में आज पहले से गिरावर दर्च की गए लेकिन मौत का आकड़ा कम होता नहीं दिख रहा है स्वासमंत्रवाले के ताजा आकड़ों के अंसार पिछले 24,393 नए कोरोना केस आए हैं 911 संक्रमितो की जान चलीगी इससे पहले बुदवार को 45,892 नए केस आए ते वहीं पिछले 24,291 लोग कोरोना से ठीक भी हुए हैं यानि कि कल 1977 एक्टिव केस घट गया 8 जुलाई तक देश भर में 36 करोड 89 लाग कोरोना वाक्सीन के डोस दिये जा चुके हैं बीते दिन 40,23,000 टीके किये जिसका पॉसिटिटी रेट तीन फीज़ी से कम है राश्ट्री राश्टानी दिली में 13 दिनों की देरी के बाद आज मौनसून के पहुशने की उमीद है भारत मौसम विज्ञान विभाग यानिकी आईमडी ने शुक्रवार को ये जान कारी दी आईमडी के अधिकारि की मताबिक पिछले 15 सालों के दौरान ऐसा पहली बार है जब दिली में मौनसून इतनी देरी से पहुशेगा आम तोर पर दिली में मौनसून के पहुशने की तारिक 23-27 जून तक मानी जाती है आईमडी ने एक वक्तव्य में कहा दिली पक्षिमी उत्तर प्रदेश के शेश से च्छे दिनों के दौरान अलकी से मध्यम बारिश दर्ज की जा सकते हैं से पहले 2012 में मौनसून साज जूलाई को दिली में पहुशा था जब की 2006 में मौनसून ने नौ जूलाई को राजधानी में दस्तक दे दी थी फिलाल के लिए बस इतना ही फिर आफिर होंगे तब तक के लिए सबस्त रहिए सबस्तर करेंगे और देखते रहिए प्राइट टीवी अपिर बस्तर करेंगे जूलाई करेंगे लिए ऑपिर तक करेंगे पर देखते जब का दूलाई अब कानी जूलाई कि अबस्तर के लिए